Hello मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं Shubham from LearnoHub, the free learning platform, जहां पर आप Physics, Chemistry, Maths, Biology सब कुछ पढ़ सकते हो, वो भी absolutely for free at LearnoHub.com। तो चलो शुरू करते हैं। तो आज हम करने वाले हैं class 11 chemistry chapter 11 p block elements के NCERT solutions. और पिछले प्रीवियस दो वीडियोस में हम लोग ने क्वेश्चन नंबर 17 तक के सारे सवालों के जवाब देखे थे। तो अब देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 18 से लेकर क्वेश्चन नंबर 20 तक के, 23 तक के सारे सवालों के जवाब। और I hope आप सभी ने हमारे फेवरेट रोशनी मैम ने जो One Shot Video बनाया p block elements के ऊपर, वो तो जरूर देखा होगा। नहीं देखा तो जाके देख लो और अपने कॉन्सेप्ट एकदम क्रिस्टल क्लियर कर लो। अगर आपको चैप्टर पता है, आपने कॉन्सेप्ट एकदम पक्के हैं आपके, तो चलो देर किस बात की, शुरू करते हैं एंड लेट्स रॉक। तो चलो देखते हैं question number 18, how is excessive content of carbon dioxide responsible for global warming? Okay, तो आपने तो सुना ही होगा ग्लोबल वार्मिंग के बारे में, और वैसे भी हमें पता ही है कि कार्बन डाइऑक्साइड कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, पर अगर कोई भी चीज़ ज़्यादा हो गई तो प्रॉब्लम ही है, राइट? तो कार्बन डाइऑक्साइड भी अगर ज़्यादा हो गया तो ये क्या करता है, ये एटमॉस्फेयर का एवरेज टेम्परेचर बढ़ा देता है, और एवरेज टेम्परेचर का बढ़ना इसी को ही तो कहते हैं, मतलब एटमॉस्फेयर का एवरेज टेम्परेचर को बढ़ना इसी को ही तो कहते हैं हम लोग global warming, right? Global warming. तो अब कैसे बढ़ा रहा है ये एवरेज टेम्परेचर? देखो सिंपल सी बात है, कार्बन डाइऑक्साइड है ग्रीन हाउस गैस GHG, तो ये क्या करता है, ये हीट को एब्जॉर्ब करता है। अब कैसा सिनारियो है यहाँ पर देखो थोड़ा, कैसे हीट को एब्जॉर्ब करके टेम्परेचर बढ़ा रहा है। देखो हमारा जो सन है ये अर्थ को हीट दे रहा है, राइट? अर्थ भी हीट ले रहा है, पर उसको जितना चाहिए उतना हीट लेके बाकी की हीट वो रेडिएट कर देता है। अब जो हीट रेडिएट हो रही है वो तो स्पेस के बाहर निकल जा रही है, तो कुछ प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। पर कार्बन डाइऑक्साइड का कंटेंट अगर बढ़ गया एटमॉस्फेयर में, तो मैंने अभी बताया कार्बन डाइऑक्साइड क्या करता है, हीट को एब्जॉर्ब करता है। तो ये जो रेडिएटेड हीट है कार्बन डाइऑक्साइड इसे एब्जॉर्ब कर लेगा। एब्जॉर्ब करेगा तो ये हीट हमारे एटमॉस्फेयर के बाहर जाएगी क्या? नहीं जा पाएगी। नहीं जा पाएगी तो हमारे एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर जो है, एवरेज एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर बढ़ेगा, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगा। तो चलो दोस्तों बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। Explain structures of diborane and boric acid. तो हम लोग पहले डाइबोरेन का स्ट्रक्चर देखते हैं, ओके? तो डाइबोरेन मतलब हमें पता ही है बी टू एच सिक्स। अब इसमें शुरू करते हैं बोरॉन के हाइब्रिडाइजेशन से, राइट? तो बोरॉन ग्राउंड स्टेट में कैसा होगा हमें पता ही है, टू एस टू पी, राइट? तो टू एस में दो, टू पी में एक, एक्साइटेड स्टेट में क्या होगा, बोरॉन का जो टू एस है इसमें से उड़ी मारेगा इलेक्ट्रॉन टू पी में, राइट? ऐसे यहां पर। तो एक एस और दो पी ऑर्बिटल्स जो होंगे उसमें इलेक्ट्रॉन्स तो होंगे। अब बी टू एच सिक्स के केस में क्या होता है मालूम है, यहाँ पर बोरॉन चार sp3 hybrid orbitals बना देता है, ओके, हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बना देता है, ओके। कैसे, तो देखो ये एक एस और ये पूरे के पूरे तीनों भी पी आ जाएंगे। तो आप तो कहोगे यार वेकेंट ऑर्बिटल भी आ रहा है, अब बताया था ना मैंने थोड़ी देर पहले कि वेकेंट ऑर्बिटल भी आते हैं हाइब्रिडाइजेशन में, राइट। तो अब ये वेकेंट ऑर्बिटल्स ये sp3 hybridisation में क्या करेंगे, बोरॉन ये ऐसे, ओके, तीन ऐसे sp3 hybrid orbital जिसमें एक एक इलेक्ट्रॉन है, तो चलो इलेक्ट्रॉन है इसमें। अब जो बचा हुआ एक एक ऑर्बिटल है ये हम लोग डॉटेड लाइन से बता देते हैं इसे, ओके, इसमें इलेक्ट्रॉन नहीं है। अब आएंगे दूसरे के पास, तो दूसरा भी होगा बोरॉन, उसका भी कुछ ऐसा ही हाल होगा, एक ऐसे, एक यहां पर, ओके, और एक यहां पर ऐसे। और जो फोर्थ sp3 hybrid orbital होगा ये कुछ ऐसा डॉटेड लाइन से हम लोग बता रहे हैं, तो कुछ ऐसा होगा ये दो बोरॉन का हाइब्रिड ऑर्बिटल का अरेंजमेंट, ओके। अब हम लोग देखते हैं कि हाइड्रोजन के साथ इनका क्या चक्कर चलता है। तो देखो ये हम लोग ने ऐसे निकाला था, राइट, यहां पर ऊपर वाला भी एक, अब ये वाला जो बोरॉन है इसके भी एक ऐसा, दूसरा ऐसा और तीसरा वाला ऐसा। अब यहां पर मैंने जानबूझ के वो अनफिल्ड जो है, वेकेंट हो, वेकेंट जो है वो हाइब्रिड ऑर्बिटल नहीं दिखाया, क्योंकि हम लोग अब अभी देखेंगे हाइड्रोजन का इन्फ्लुएंस, तो हाइड्रोजन का ऑर्बिटल देखेंगे। तो हाइड्रोजन के पास कितना, मतलब वन एस ऑर्बिटल है, राइट, उसमें एक इलेक्ट्रॉन है, तो ये एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन का यहाँ पर, एक यहाँ पर ऐसा वन एस वाला हाइड्रोजन का, और जो दो हो गए, अब बचेंगे कितने, चार। तो चार जो है ये ऐसा यहाँ पर जुड़ेंगे बोरॉन के साथ, ऐसा ओवरलैप होगा उनका। तो अब थोड़ा ध्यान देना, अब होगा क्या, यहां पर इसके पास एक इलेक्ट्रॉन था, चलो इसका एक इलेक्ट्रॉन ओवरलैप हो गया, इसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन था, राइट, इसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन है वन एस के पास, ओवरलैप हो गया। सेम इसके पास भी होगा, इनके साथ भी होगा, इनके साथ भी होगा, इनके साथ भी होगा और इनके साथ भी होगा, राइट। पर ये जो वेकेंट वाला sp3 hybrid orbital है, ये इस केस में इन दोनों के साथ, ये दो ऑर्बिटल्स के साथ ये भी ओवरलैप कर लेगा, मतलब तीन ऑर्बिटल ओवरलैप हो जाएंगे। यहां पर भी ऐसे ये वेकेंट वाला है, ओवरलैप कर लेगा, तो यहाँ पर भी तीन ऑर्बिटल होंगे ओवरलैप। कहाँ पर? ये दो हाइड्रोजन जो है बीच वाले, इनको, इनके ऊपर, इसीलिए हम लोग इनको ब्रिज वाला कहते हैं। बीच वाले है तो ब्रिज हाइड्रोजन एटम बोलते हैं हम लोग इनको, ओके। और ये कैसा हो रहा है देखो स्ट्रक्चर, तीन सेंटर है देखो, वन टू थ्री, तो थ्री सेंटर ये वाला बॉन्ड और ये वाला बॉन्ड की बात कर रहा हूं मैं, थ्री सेंटर हो जाएगा ये, और इलेक्ट्रॉन कितने हैं, टू इलेक्ट्रॉन बॉन्ड होगा। देखो दो इलेक्ट्रॉन और तीन सेंटर, अजीब ही बॉन्ड बन रहा है। इसके केस में भी ऐसी हो रहा है कुछ। यहां पर देखो दो सेंटर है बोरॉन और हाइड्रोजन, और दो इलेक्ट्रॉन्स है इसमें, देखो तो दो इलेक्ट्रॉन। तो ये जो चार बोरॉन हाइड्रोजन बॉन्ड्स है, ये एक, ये दूसरा, ये तीसरा और ये चौथा, ये two centre two electron bonds है। और ये जो दो है, मतलब ये दो हाइड्रोजन जो है, ये दो बोरिन के साथ, दो बोरॉन के साथ कुछ three centre two electron bond बना रहे हैं, ओके। और अब ये ओवर, मतलब ये लाई कैसे करते हैं प्लेन में, तो कुछ ऐसे, तो ये हमारा बोरॉन है, ये भी बोरॉन है। अब ये जो चार हाइड्रोजन एटम है ये बोरॉन के साथ एक ही प्लेन में होंगे, ओके, कुछ ऐसे जुड़ रहे हैं, देखो टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन वाले। और जो दो है हाइड्रोजन एटम जो थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन वाले हैं, देखो ये थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन वाले, ये वाले, ये एक हाइड्रोजन ऊपर एक हाइड्रोजन नीचे है प्लेन के, तो कुछ ब्रिज वाला मैंने बताया था। अब इसीलिए हम लोग इनको बनाना बॉन्डिंग भी कहते हैं। देखो कुछ ऐसा स्ट्रक्चर बन रहा है, देखो कुछ ऐसा ओवरलैप हो रहा है, राइट, इन बी एच बी बॉन्ड्स को। तो I hope इनका पूरा का पूरा अच्छे से स्ट्रक्चर समझ में आ गया होगा आपको कि बोरॉन और हाइड्रोजन के बीच में कैसा बॉन्डिंग हो रहा है। तो चलो अब बोरिक एसिड का देखते हैं स्ट्रक्चर। तो बोरिक एसिड में हम लोग शुरू करेंगे बोरॉन से, फिर से वही कहानी, ग्राउंड स्टेट में देखेंगे तो क्या होगा, two S two P, right, यहाँ पर दो, यहाँ पर एक। फिर एक्साइटेड स्टेट में उड़ी मारेगा इलेक्ट्रॉन, चलो गया यहाँ पर, तो एक दो तीन। अब देखो क्या होगा, बोरिक एसिड में ये हमारा बोरॉन तो है और OH है, राइट, ऐसे तीन, तो OH का जो अपना ऑक्सीजन है इसका टू पी ऑर्बिटल जो है वो ओवरलैप होगा बोरॉन के साथ। तो ये टू पी ऑर्बिटल जो होगा ऑक्सीजन का, ये कुछ ऐसा ओवरलैप करेगा बोरॉन के इस एक एस और दो पी से मिलके जो sp2 hybrid orbitals बन रहे हैं, ओके, कितने बन रहे हैं, तीन बन रहे हैं, क्योंकि एक एस दो पी मिलके जो तीन sp2 hybrid orbitals बन रहे हैं, इनके साथ ओवरलैप होगा इस ऑक्सीजन के टू पी ऑर्बिटल का ओवरलैप, ओके। एक टू पी ऑर्बिटल बोरॉन के साथ ओवरलैप होगा ऑक्सीजन का, दूसरा जो होगा वो ये हाइड्रोजन के साथ ओवरलैप कर रहा होगा, ओके। तो उससे हमें कुछ फर्क नहीं पड़ता अभी फिलहाल, यहाँ पर हमें यह, यही इसी पर ध्यान देना है कि ऑक्सीजन का टू पी ऑर्बिटल जो है वो ओवरलैप कर रहा है बोरॉन के sp2 hybrid orbitals के साथ जो है तीन। तो इसकी वजह से हाइब्रिडाइजेशन कितना हो रहा है, क्या हो रहा है, sp2 hybridisation. और जो स्ट्रक्चर है ओके बोरिक एसिड का, ये कुछ ऐसा हो रहा है, प्लेनर मॉलिक्यूल बन रहा है कुछ ऐसे ऐसे, ओके। तो अब इस प्लेनर मॉलिक्यूल को हम लोग अगर लेके जाएँगे और कई सारे बोरिक एसिड के प्लेनर मॉलिक्यूल के साथ, जैसे कि यहाँ पर देख रहे हो आप, देखो ये एक, ये ऐसा, और ये देखो ये ऐसा, ये एक मॉलिक्यूल है। इसको हम लोग लेके गए दूसरे के साथ, दूसरे मॉलिक्यूल के करीब, ये एक ऐसा, ओके, ये एक ऐसा है, और यहाँ पर ऐसा एक बॉन्ड है देखो, ओके। तो हो क्या रहा है देखो, इन दोनों को ही, इन दोनों को ही थोड़ा ध्यान दे दो, ये दोनों को जाने दो, ओके, तो थोड़ा समझ में आ जाएगा। इस बोरॉन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बाद ये देखो यहाँ पर, यहाँ पर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस ही है, तो डाइपोल क्रिएट होगा, तो यहाँ पर पार्शियल पॉजिटिव हो जाएगा। तो यहाँ पर जो एक दूसरा ऑक्सीजन होगा ये इस हाइड्रोजन के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग बना रहा है। यहीं पर, यहाँ पर भी देखो ये ऑक्सीजन जो है इसके ऊपर भी partial negative charge, partial positive charge आ जाएगा, ओके, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के डिफरेंस की वजह से। तो ये भी देखो इसके ऊपर भी पार्शियल पॉजिटिव पार्शियल नेगेटिव, तो इन दोनों में देखो इंटरेक्शन होगा, तो ये भी देखो हाइड्रोजन बॉन्ड बना रहा है। ऐसे ये हाइड्रोजन इस ऑक्सीजन के साथ, तो ऐसे हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाती है, राइट, बोरिक एसिड में। और इसीलिए इसका जो स्ट्रक्चर है एकदम प्लेन में आ जाता है, एकदम प्लेनर स्ट्रक्चर बन जाता है इसका, ओके। तो क्यों बन रहा है planar structure? Due to hydrogen bonding. बस इतना ही है बोरिक एसिड का स्ट्रक्चर। तो चलो दोस्तों बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। What happens when a borax is heated strongly? तो चलो बताते हैं, बोरैक्स को स्ट्रांगली हीट करके देखते हैं तो क्या हो रहा है। तो देखो बोरैक्स मतलब ये है हमारा N A two B four O seven dot ten H two O, right. अब इसको हम लोग स्ट्रांगली हीट करते हैं तो पहले क्या हो जाता है, ये तो एकदम फूल जाता है, एकदम ऐसा स्वोलन मास बन जाता है और इससे वाटर का लॉस हो जाता है। तो कितने वाटर का लॉस हो जाता है, पूरे के पूरे दस वाटर लूज हो जाते हैं, okay, ten H two O, okay. तो माइनस टेन एच टू ऐसा लिख दोगे तो भी करेक्ट ही है, ओके। तो पूरे के पूरे दस वाटर मॉलिक्यूल निकल जाएँगे, सोलन मास बन जाएगा ये N A two B four O seven का। अब इसे और तेज हीट करेंगे हम लोग और हीटिंग करते रहेंगे तो क्या मिलेगा अपने को, मस्त एकदम बोरैक्स बीड मिल जाएगा। अब ये बोरैक्स बीड क्या होता है, सोडियम मेटाबोरेट, और हमें तो पता ही है ये जो हमारा बी टू ओ थ्री होता है बोरिक एनहाइड्राइड, इन दोनों को मिलके हम लोग कहते हैं बोरैक्स बीड, ओके। तो बोरिक एनहाइड्राइड और ये है हमारा सोडियम metaborate. Okay, तो ये दो हम लोग को चीजें मिल जाती है, NaBO2 और B2O3, ये हम लोग ने देखा ही हुआ है। अब आते हैं next, boric acid is added to water. अब ये तो हम लोग ने अच्छे से पढ़ा था, बोरिक एसिड मोनोबेसिक एसिड है या प्रोटिक एसिड है या नहीं, ये देखने के लिए। तो फिर से एक बार इसको देख लेते हैं फटाक से एकदम। तो बोरिक एसिड मतलब H three B O three, right, हम लोगों ने पानी में डाल दिया। ओके, तो क्या होगा, ये जो बोरिक एसिड है हमें पता है ये OH ले लेगा, राइट, तो ये कुछ BOH4 ऐसा कॉम्प्लेक्स बना बना रहा था, राइट, ऊपर रहेगा माइनस वन, और OH लेने की वजह से H plus बचेगा यहाँ पर, राइट, तो ये H plus ऐसे बाहर निकल रहा था, तो H plus जो था वो दूसरे वाटर मॉलिक्यूल के साथ H three O plus बन रहा था, कुछ ऐसे। ओके, अब इसको बैलेंस करेंगे तो देखो पूरा पूरा का पूरा बैलेंस ही होगा, three H four seven H हो गए, तो यहाँ पर four H three seven H O four O five, तो देखो ओ फोर ओ फोर में देखो यहाँ पर दो ओ है और तीन ओ पाँच हो गए, ओ हो गए, यहाँ पर भी पाँच ओ है, और बोरॉन, बोरॉन देखो एक बोरॉन है, तो देखो यहाँ पर भी एक ही बोरॉन है, राइट। चलो अब aluminium is treated with dilute NaOH, ये भी हम लोगों ने देखा था एल्यूमिनियम का एम्फोटेरिक नेचर बताने के लिए। तो एल्यूमिनियम ले लिया हम लोगों ने और किससे ट्रीट कर रहे हैं, डाइल्यूट NaOH, तो वाटर भी है इसके साथ, डाइल्यूट कर दिया है तो ओके। तो हमें क्या मिल रहा था, कॉम्प्लेक्स मिल रहा था ऐसा N A L O H four, okay, ये भी एक OH को खा लेता है और ओ एच फोर ऊपर चार्ज माइनस वन होगा, तो इसलिए एन ए एक ले लिया हम लोगों ने, प्लस वन, तो बैलेंस हो जाएगा। ये हम लोग को पता है क्या था, हम लोग ने इसका बड़ा लंबा चौड़ा सा नाम भी लिखा था, क्या था नाम इसका, सोडियम। ओके, शुरुआत इससे करेंगे, सोडियम, फिर टेट्रा हाइड्रोक्सीडो, ओके, एल्यूमिनेट थ्री, ये था इसका नाम। और इसके साथ क्या बन रहा था, हाइड्रोजन रिलीज हो रहा था, उड़ रहा था हाइड्रोजन टॉइंग करके। ओके, तो कितने हम लोग ने लिए थे ये, ये दो ए एल लेंगे, दो एन एच लेंगे, तो बैलेंस करना है अपने को बस सिर्फ छः H two O, two N A L O H four और थ्री टू ज़ा सिक्स, तो यहाँ पर भी थ्री टू ज़ा, थ्री टू ज़ा सिक्स है, और यहाँ पर कितने हैं फोर, फोर टू ज़ा एट, तो एट और सिक्स फोर्टीन एच है। यहाँ पर भी देखो टू टू ज़ा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व हो गए, और यहाँ पर भी टू एच, तो फोर्टीन एच, तो सब पूरा का पूरा बैलेंस हो गया। ओके, अब लास्ट में क्या है, B F three is reacted with ammonia. अब ये तो ये देखो यहाँ पर ही कर देते हैं, बी एफ थ्री हमें पता ही है इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज है, इलेक्ट्रॉन का भूखा है बेचारा, तो अमोनिया के पास तो मस्त एकदम लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो ये दे देगा इसको, तो क्या होगा, कुछ कॉम्प्लेक्स बन जाएगा ऐसा B F three dot N H three. Okay, बस हो गया।
तो चलो देखते हैं नेक्स्ट सवाल। Explain the following reactions. A, silicon is heated with methyl chloride at high temperature in presence of copper. तो चलो करवाते हैं सिलिकॉन को रिएक्ट। तो सिलिका ले लिया, मतलब सिलिकॉन ले लिया हम लोग ने, सिलिका नहीं, सिलिका अलग होता है, सिलिकॉन ले लिया हम लोग ने। फिर क्या कर रहे हैं हम लोग, हीट कर रहे हैं, क्या करके, मिथाइल क्लोराइड लेके। ओके, किसके प्रेजेंस में, कॉपर के प्रेजेंस में। क्या होता है, मिथाइल सब्स्टिट्यूटेड क्लोरोसाइलेन मिलते हैं हमें। ओके, अब ये क्या नहीं बना है। ओके, सिंपल सी चीज है, देखो सिलिका होगा, क्लोरीन होगा और मिथाइल ग्रुप होगा। अब इसी का कुछ फॉर्मूलाज बनेंगे, मतलब इसी का कुछ अरेंजमेंट होगा, मिथाइल ज्यादा होगा, क्लोरीन कम होगा, ऐसे कुछ करके हम लोग ये मिथाइल सब्स्टिट्यूटेड क्लोरोसाइलेन, मतलब ये जो हमारा सिलिकॉन और क्लोरीन जुड़ा हुआ है इसको मिथाइल सब्स्टिट्यूट करते जाएगा। तो क्या-क्या बनने वाले हैं देखो यहाँ पर, एक तो हमारे पास मिथाइल क्लोराइड है इसलिए मिथाइल ग्रुप आएगा, राइट। फिर सिलिकॉन है तो एक मिथाइल ग्रुप है तो कितने जुड़ सकते हैं और तीन क्लोरीन जुड़ सकते हैं, तो कुछ ऐसा बनेगा। ओके, और क्या बनेंगे देखो, दो मिथाइल ग्रुप जुड़ सकते हैं सिलिकॉन के साथ तो दो क्लोरीन जुड़ेंगे सिर्फ। फिर अगर ये तीन मिथाइल वाला भी जुड़ बनेगा, तीन मिथाइल जुड़ेंगे सिलिकॉन के साथ तो एक क्लोरीन बनेगा, और चारों के चारों मिथाइल भी जुड़ सकते हैं, मतलब ऐसा भी प्रोडक्ट बनता है इनके रिएक्शन से सिलिका के साथ, ऐसा जुड़ गए चारों के चारों मिथाइल भी, तो ये चार हमें अलग-अलग प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं। ओके, अब silicon dioxide is treated with hydrogen fluoride, लिख दिया देखो क्या होता है, एस आई एफ फोर बनता है, एस आई एफ के साथ, तो एफ फोर चार एफ लगेंगे, चार एच दो ओ वाटर बन जाएगा, देखो चार एच दो ओ खत्म। तो चलो देखते हैं सी वाला सब question, carbon monoxide is heated with zinc oxide. तो हम लोग ने पढ़ा है चैप्टर में कि कार्बन मोनोऑक्साइड रिड्यूसिंग एजेंट की तरह बिहेव करता है, राइट। तो इसीलिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं कुछ मेटल्स के ऑक्साइड से उनको एक्सट्रैक्ट करने के लिए। तो यहाँ पर देखो कॉन्सेप्ट को यूज करेंगे हम लोग उसी को, मेटल का ऑक्साइड दिख रहा है, कार्बन मोनोऑक्साइड है, एक्सट्रैक्ट कर लो चलो जिंक को। तो कैसे होगा extract, carbon monoxide plus zinc oxide is equals to zinc, zinc बाहर निकलेगा, कार्बन ऑक्सीजन को चुरा के लेके जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएगा। ओके चलो, hydrated alumina is treated with aqueous NaOH solution. तो हाइड्रेटेड एलुमिना, ओके, तो हम लोग लेते हैं ये वाला एलुमिना, तो हमको पता ही है A L two O three dot two H two O, okay, तो ये तो होता है बॉक्साइट, एल्यूमिनियम का ओर है। ओके, अब इसको हम लोग ट्रीट कर रहे हैं NaOH के साथ जो एक्वियस है। चलो तो क्या होगा, सोडियम मेटा एल्यूमिनेट बनेगा। अब ये क्या हो रहा है, नया ही कुछ हम लोग ने पढ़ा हुआ है, ये कुछ नया नहीं है। देखो हम लोग ने सोडियम मेटाबोरेट पढ़ा था ग्रुप 13 में, तो ग्रुप 14 में ऐसी सोडियम मेटा एल्यूमिनेट बन रहा है NaAlO2। बस देखो मेटा हम लोग जब लगा रहे तो देखो मेटाबोरेट, तो इसका मतलब बी के साथ O2 आएगा, तो एलिमेंट के साथ जब हम लोग O2 लगा रहे ग्रुप 14 के, तब मेटा लगा रहे, तो यहाँ पर देखो मेटा एल्यूमिनेट। ओके, अब बनेगा क्या, वाटर। ओके, अब बैलेंस करेंगे हम लोग इस रिएक्शन को, तो देखो Al2, तो यहाँ पर भी दो Al चाहिए हमें, तो दो Al लगा दिए, दो Na हो जाएंगे, फिर दो Na ले लेंगे हम लोग यहाँ पर भी, फिर कितने हो गए, चार ऑक्सीजन, तो यहाँ पर देखो दो ऑक्सीजन, यहाँ पर दो ऑक्सीजन, चार ऑक्सीजन और ये तीन, सात ऑक्सीजन दिख रहे हैं हमें, तो यहाँ पर, यहाँ पर तीन कर देते, सात हो जाएंगे। यहाँ पर भी देखो तीन ऑक्सीजन, दो और दो चार ऑक्सीजन, सात हो गए। थ्री टू ज़ा सिक्स एच, तो यहाँ पर एच कितने हो रहे हैं देखो दो एच और टू टू ज़ा फोर एच, हो गया पूरा का पूरा बैलेंस खत्म। तो चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। Give reasons. First, concentrated nitric acid can be transported in aluminium container. Yes, क्यों नहीं? क्योंकि देखो ये जो कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड होता है ये एल्यूमिनियम के साथ रिएक्ट तो करता है, ओके, पर रिएक्ट करके क्या होगा, ये एल्यूमिनियम के साथ रिएक्ट करके A L two O three बना देता है, एल्यूमिनियम का ऑक्साइड बना देता है। ओके, अब कंटेनर के अंदर ये एल्यूमिनियम के साथ रिएक्ट करके ऐसा ऑक्साइड का लेयर बना देता है। ओके, और ये ऑक्साइड का लेयर प्रोटेक्ट करता है अंदर के एल्यूमिनियम को जो अंदर है, तो इसको प्रोटेक्ट करेगा और इसको प्रोटेक्ट करेगा मतलब ये रिएक्ट नहीं करेगा, राइट, HNO3 के साथ। तो बाहर ये तो, तो फिर ये अंदर HNO3 खुश, ये यहाँ पर एल्यूमिनियम खुश, दोनों भी खुश। इसीलिए हम लोग कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड को हम लोग ट्रांसपोर्ट कर पाते हैं by using aluminium container. Okay, चलो अब mixture of dilute NaOH and aluminium pieces is used to open drain. बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज है, देखो हम लोग ने पढ़ा, पढ़ा भी है ये रिएक्शन एल्यूमिनियम के एम्फोटेरिक नेचर के टाइप टाइम पे, एल्यूमिनियम NaOH के साथ। देखो हम लोग क्या कर रहे हैं, मिक्सचर ऑफ डाइल्यूट NaOH, तो पानी ले रहे हैं हम लोग, NaOH ले रहे हैं, एल्यूमिनियम पीसेस, एल्यूमिनियम के पीस ले लिया हम लोग ने। अब क्या हो रहा है, कैसे यूज कर रहे हैं हम लोग उसको ड्रेन को ओपन करने के लिए, क्योंकि हमें पता है क्या होता है, एल्यूमिनियम OH के साथ ऐसा कुछ कॉम्प्लेक्स जैसा बना देता है। ओके, इसके ऊपर माइनस वन चार्ज होता है पूरा, तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर एक Na लगा दे रहे थे, राइट। तो ऐसा कुछ कंपाउंड बन रहा था जो कॉम्प्लेक्स है। ओके, अब ये कंपाउंड जब बन रहा है तब हाइड्रोजन गैस भी रिलीज हो रहा था, याद ही होगा आपको। अब इसको थोड़ा पूरा बैलेंस करेंगे तो ये two N A, two A L, two N A O H, six H two O, two N A L, ये पूरा कॉम्प्लेक्स और थ्री एच टू। ओके, तो इंपॉर्टेंट हमें ये बात है कि यहाँ पर हाइड्रोजन रिलीज हो रहा है। अभी हाइड्रोजन गैस जो है वो प्रेशर से निकलेगा बाहर, बाहर प्रेशर से निकलेगा तो जो भी ड्रेन क्लॉग हुआ रहेगा, चोक हुआ रहेगा, वो तो खुल जाएगा। तो इसीलिए हम लोग इसको ड्रेन ओपन करने के लिए यूज करते हैं ये पूरे NaOH के डाइल्यूट, मतलब डाइल्यूट NaOH को और एल्यूमिनियम को। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। तो third, graphite is used as lubricant. अब देखो ग्राफाइट लुब्रिकेंट की तरह यूज किया जाता है क्योंकि ग्राफाइट सॉफ्ट होता है, स्लिपरी होता है। अब ये मैं बोल रहा हूँ, कुछ याद आ रहा है, हम लोग ने पढ़ा है, अच्छे से पढ़ा है कि ग्राफाइट की ये प्रॉपर्टी क्यों होती है। जब हम लोग डायमंड और ग्राफाइट के प्रॉपर्टी का जो डिफरेंसेस देख रहे थे बेस्ड ऑन their structure, तो ड-, ग्राफाइट क्योंकि बहुत सॉफ्ट और स्लिपरी होता है इसलिए लुब्रिकेंट करके यूज हो, यूज करते हैं हम लोग। और सॉफ्ट और स्लिपरी क्यों होता है ये तो हम लोग ने अच्छे से देखा है, तो आपको अगर देखना होगा तो आप पिछले प्रीवियस क्वेश्चन में जाके देख सकते हो, एकदम अच्छे से एक्सप्लेन किया है मैंने। सेम डायमंड भी यूज्ड एज एन एब्रेसिव, क्यों? क्योंकि डायमंड बहुत हार्ड होता है। अब हार्ड क्यों होता है ये उसके स्ट्रक्चर पे डिपेंड करता है, ये भी हम लोग ने अच्छे से पढ़ा है प्रीवियस सवाल में, जहां पर हम लोग देख रहे थे कि ग्राफाइट और डायमंड में क्या डिफरेंसेस है उनके प्रॉपर्टीज में और वो हम लोग कैसे एक्सप्लेन करेंगे उनके स्ट्रक्चर पर। ओके, तो आप वो जाकर क्वेश्चन देख सकते हो। तो चलो देखते हैं next sub question, aluminium alloys are used to make aircraft bodies. Okay, तो एल्यूमिनियम अलॉय ऐसा डुर एल्यूमिन नाम का अलॉय है एल्यूमिनियम का। ओके, तो नाम से तो अच्छे से हम लोग याद रख सकते हैं उसको, नाम ही कुछ ऐसा है, दूर जाओ एल्यूमिन ऐसे कुछ। तो ये काफी टफ होता है, ओके, रेजिस्टेंट होता है किससे, कोरोजन से, और लाइट वेट भी होता है। तो अब ये तीनों प्रॉपर्टीज क्यों इंपॉर्टेंट है देखो एयरक्राफ्ट बॉडी बनाने के लिए। थोड़ा लॉजिकली सोचो, अगर एयरक्राफ्ट का बॉडी खुद ही ज्यादा वीक होगा एकदम तो पिचक जाएगा, ऊपर प्रेशर बहुत ज्यादा होता है, राइट, तो टफ होना चाहिए, कोरोजन को रेजिस्टेंट भी होना चाहिए, मॉइस्चर होगा एटमॉस्फेयर में, उससे ट्रैवल करना पड़ेगा। उसके बाद ऐसे भी अगर एयरक्राफ्ट है तो उसको जंग नहीं लगना चाहिए यार, नहीं तो वो खराब हो जाएगा, राइट। कहाँ कहाँ देखते बैठेंगे हम लोग। और फिर लाइट वेट भी होना चाहिए, खुद के वजन से ऐसा ना हो जाए कि एयरक्राफ्ट को इतने ज़्यादा फ्यूल लग रहा है कि उसको खुद के वजन को ही उड़ाने के लिए ज़्यादा एनर्जी लग रही है, राइट। तो ये लाइट वेट भी होना चाहिए। तो ये तीनों भी फैक्टर्स इंपॉर्टेंट ही है और ये ड्यूरालुमिन दे रहा है उनको, मतलब सेटिस्फाई भी कर रहा है अच्छे से। तो इसीलिए हम लोग एल्यूमिनियम के अलॉयज यूज करते हैं एयरक्राफ्ट बॉडी को बनाने के लिए। अब aluminium utensil should not be kept in water overnight. Okay, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखना, दिमाग में एकदम चिपका के रखना। क्यों? क्योंकि एल्यूमिनियम जो है, हम लोग ने अगर एल्यूमिनियम कंटेनर में, कंटेनर में पानी रख दिया तो वो पानी में जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है उसके साथ रिएक्ट करता है ये एल्यूमिनियम, और वाटर के साथ रिएक्ट कर देता है, और क्या कर देता है, एल्यूमिना बना देता है ए एल टू ओ थ्री, और हाइड्रोजन गैस रिलीज हो जाता है। ओके, तो इंपॉर्टेंट इसमें है क्या कि देखो अब ये बैलेंस कर देते रिएक्शन थोड़ा, तो टू ए एल बाकी का सब कुछ हो जाएगा बैलेंस, ओ तीन है तो ओ तीन H two H two. Okay, अब इंपॉर्टेंट चीज में इस, इसमें ये है कि ये जो एल्यूमिना है ये पानी में डिजोल्व हो जाता है थोड़ा, राइट, थोड़ा बहुत, एकदम थोड़ा, तो डिजोल्व होके ये A L three plus ion बन जाता है ना पानी में। अब ये A L three plus ion जो है, अगर हम लोग ने दूसरे दिन उठ के वही पानी पी लिया तो ए एल थ्री प्लस हम लोग के बॉडी के अंदर जाएगा, और एल्यूमिनियम का ये जो थ्री प्लस वाला आयन है ये हमारे लिए अच्छा नहीं है, टॉक्सिक है, पॉइजनस है। इसीलिए बोला जाता है कि एल्यूमिनियम यूटेंसिल्स में पानी मत रखा करो, अगर आप रखते हो तो बंद किया करो। ओके, चलो, aluminium wire is used to make transmission cables. अब एल्यूमिनियम वायर जो है ये काफी ज्यादा, जो एल्यूमिनियम है, ओके, एल्यूमिनियम वायर जो है अपना, जो एल्यूमिनियम है इसकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बहुत अच्छी है, तो इसलिए हम लोग उसको वा-, इसका वायर बना के हम लोग ट्रांसमिशन केबल बनाने के लिए यूज करते हैं। दूसरी बात, अब कॉपर भी तो है हमारे पास, तो कॉपर क्यों नहीं? क्योंकि एल्यूमिनियम जितना कंडक्टिविटी देगा, okay, on weight to weight basis, तो उससे कॉपर से वो ज्यादा ही देता है, मतलब ऑलमोस्ट ट्वाइस देता है यार, तो काफी ज्यादा यूजफुल है एल्यूमिनियम फिर ट्रांसमिशन केबल वगैरह बनाने के लिए as compare to copper. Okay, चलो चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। Explain why is there a phenomenal decrease in ionization enthalpy from carbon to silicon. Okay, तो हमें तो पता ही है, देखो कार्बन से हम लोग जब सिलिकॉन की तरफ आ रहे हैं डाउन द ग्रुप, तो साइज बढ़ रहा है, राइट। अब साइज क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि देखो न्यूक्लियर चार्ज भी तो बढ़ ही रहा है डाउन द ग्रुप, पर जो शील्डिंग है वो कुछ ज्यादा हो रही है, राइट। तो शील्डिंग न्यूक्लियर चार्ज को ओवर पावर कर रही है, इसीलिए न्यूक्लियस का जो इन्फ्लुएंस है आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन तक, राइट, ये थोड़ा कम हो रहा है, इसलिए इलेक्ट्रॉन थोड़ा दूर जा रहा है, तो साइज बढ़ रही है। अब इसे समझ लिया हम लोगों ने बस। तो साइज में थोड़ा ज्यादा इंक्रीज, मतलब साइज में थोड़ा ज्यादा इंक्रीज हो रहा है, इसीलिए हमें तो पता ही है अब इलेक्ट्रॉन दूर जाएगा तो आसानी होगी उसको रिलीज निकालने में, ओके, एटम से खींचने, खींच के निकालने में आसानी होगी, मतलब कम एनर्जी लग रही। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, कम एनर्जी मतलब कौन सी एनर्जी, कम आयोनाइजेशन एंथैल्पी लग रही है, राइट। तो यहाँ पर साइज अच्छा खासा बढ़ रहा है, इसलिए देखो साइज बढ़ रहा है तो आयोनाइजेशन एंथैल्पी कम हो रही है, हमें पता ही है। तो यहाँ पर देखो साइज अच्छा खासा बढ़ रहा है तो आयोनाइजेशन एंथैल्पी भी अच्छी खासी डिक्रीज हो रही है, फिनोमिनली डिक्रीज हो रही है। तो दोस्तों इसी के साथ हम लोग इस वीडियो के एंड तक आ गए हैं। इसके बाद वाले सवाल हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और आई होप आपको इस वीडियो में हम लोग ने जो भी सवाल सॉल्व किए, जो भी सवाल सीखे, वो अच्छे से समझ में आए होंगे और आपको बहुत मजा भी आया होगा। और जैसे आप सभी को पता है, LearnoHub मतलब फ्री है पर बेस्ट है। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a great day.